सारे किसान भाइयों को मैं आज एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिसकी वजह से उनके पैसे रुके हुए हैं। अगर आप इन स्टेप को फॉलो करेंगे तो आपकी रुकी हुई किस्त सोलहवीं इंस्टॉलमेंट तक आपके अकाउंट में एक साथ आपके खाते में गिर जाएंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले नियमों को ध्यान से सुनना, ठीक है ना। वीडियो को पोस्ट करके देखोगे तो हो सकता है आपको जा, अच्छी जानकारी है वो ना मिल पाए, ठीक है ना, और अच्छी जानकारी से आप वंचित रह जाएं। तो स्टेप बाय स्टेप सारी डिटेल बताऊंगा कि किन किन वजह से आपकी सम्मान निधि रुक जाती है और आपके खाते तक नहीं पहुंच पाती है, ठीक है ना। किसी किसी के बीच में आकर रुक गई हैं किस्तें, उनके अभी तक एक भी इंस्टॉलमेंट नहीं मिली है। किसी किसी की शुरुआत से ही एक भी इंस्टॉलमेंट नहीं मिली है, ठीक है ना। किसी किसी का दोस्तों मिलने के बाद जैसे कि मिल रहा था फिर नहीं मिल रहा है, काफ़ी रीजन हो गए हैं। तो ये मैं सारे सॉल्यूशन आज इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो बस वीडियो तो मैं एंड तक बनी रहेगा और सारे स्टेप एक करके एक एक करके बताने वाला हूँ आज मैं। तो वीडियो को करते हैं मैं स्टार्ट कि आपके किस वजह से आपके पैसे नहीं आ रहे हैं, ठीक है ना साथियों। तो जैसे कि सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि अगर आपके pm kisan रजिस्ट्रेशन में अगर आपका भूमि का सत्यापन नहीं हुआ है, यहाँ पर दिखा रहा है दोस्तों लैंड सीडिंग नो, यानी ये आपकी फर्द का सत्यापन नहीं हुआ है कि आपके नाम पर ज़मीन है या नहीं है। कुछ लोग दोस्तों बीच में क्या हुआ था, अभी कुछ दिन पहले कुछ लोग, बहुत सारे लोग फर्जी ले रहे थे, तो गवर्नमेंट की तरफ पकड़ में नहीं आ पा रहे थे वो, तो उन्होंने एक नियम चालू किया और इसमें ये ट्रिक लगा दी कि जिनका सत्यापन होगा उन्हीं के खाते में पैसे जाएंगे, यानी कि जिनके नाम पर ज़मीन होगी उन्हीं को सम्मान निधि का पैसा मिलेगा। तो सभी के ग्राम पंचायत के जो भी लेखपाल हैं एरिया बाई एरिया के हिसाब से उन्होंने सर्वे किया था। सर्वे के कारण दोस्तों जिनका भी रह गया है उनका जो फर्जी वाले लिस्ट में आ चुका है नाम, ठीक है ना। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों उन्हीं का लैंड सीडिंग नो है जिनका सर्वे नहीं हो पाया है, ठीक है ना दोस्तों। तो आप सबसे पहले क्या करना होगा, इसके लिए सही कराने के लिए आपको अपना एक आधार कार्ड, बैंक की पासबुक, एक अपनी ओरिजिनल तुरंत की निकली हुई एक भूलेख की फर्द, ठीक है ना, निकाल के ले जानी होगी जिस पर डेट पड़ी हो, ठीक है ना। और ये आप ले जाकर अपने कृषि विभाग ऑफिस में जमा कर सकते हैं, यानी ब्लॉक में, ठीक है ना साथियों। ये पॉइंट है हमारा एक, इसकी वजह से हमारे पैसे नहीं आते हमारे अकाउंट में। दूसरा पॉइंट क्या क्या है दोस्तों, ये है हमारा, ठीक है ना। दूसरा पॉइंट है हमारा ये Aadhaar bank account seeding status, यानी दोस्तों आपके बैंक में आधार कार्ड नहीं लगा हुआ है। काफ़ी लोग कहते हैं कि हमारे बैंक में तो आधार कार्ड लगा हुआ है फिर भी हमारे पैसे नहीं आ रहे हैं। आपकी वीडियो देख रहे होंगे तो आपके मन में यही चल रहा होगा। तो जैसा कि हम बता दें, आप फिंगर से भले ही पैसे निकाल लेते हो, पर इसका मतलब ये नहीं है कि आपके सम्मान निधि के पैसे आ जाएं, ठीक है ना। इसके लिए आपको कराना होगा अपनी बैंक से एन पी सी आई, ठीक है ना, D B T enable, N P C I enable, तभी आपके खाते में सरकार का जो सम्मान निधि का पैसा है वो जाएगा। जैसे कि दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था लैंड सीडिंग यस या नो के बारे में, तो आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों एक लैंड सीडिंग यस हो चुका है, ठीक है ना, यानी ये फर्जीवाड़े में नहीं है, पर इनका पैसा इस जगह से रुक चुका है, यानी लैंड सीडिंग यस है पर इनका आधार सीडिंग नो है, इसीलिए पैसा नहीं जा रहा है, ठीक है ना। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, एनपीसीआई बैंक से ही होगा। अगर आप ऑनलाइन करना चाहते हैं तो ऑनलाइन भी हम कर सकते हैं, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का। इसके लिए आपके आधार कार्ड पे आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है ना। और दूसरा पॉइंट है दोस्तों हमारा ई के वाई सी। ये तो फिलहाल हाल ही में सभी को पता होगा कि के वाई सी के बिना पैसे नहीं आते हैं, पर काफ़ी लोग सोचते हैं, यहीं पर सबसे बड़ा मेन पॉइंट है, आप यहीं पर ध्यान देना कि बीच में जब हमारा जो फर्जीवाड़ा रोकने के लिए के वाई सी चलाई थी तो सारे लोगों ने के वाई सी करा ली थी, पर वो लोग अभी भी यही डाउट में है कि हमने के वाई सी करा ली फिर भी हमारा पैसा नहीं आ रहा है। उन्हें पर यह नहीं पता इसमें दो अपडेट ला दिए गए हैं, एक एन पी सी आई और एक लैंड सीडिंग, ठीक है ना। अगर इनमें से भी आपके एक भी ऑप्शन नो है और ई के वाई सी आपकी येस है, फिर भी आपके खाते में सम्मान निधि का एक भी पेमेंट नहीं पहुंचने वाला है, ठीक है ना। इसके लिए भी आपको ऑनलाइन तो के वाई सी हो जाती है हमारी, ठीक है ना। और इसके भी मैंने नियम बता दिए, बैंक से करा सकते हैं, इसको अपनी ब्लॉक से करा सकते हैं, तभी आपका पैसा मिलेगा। अच्छा, ये एक बात बता देता हूँ, अगर आपको ये चीज़ देखने के लिए कि किसका सहायता लेना होगा, जैसे कि काफ़ी लोग कहते हैं हमें स्टेटस देखने के लिए ओटीपी की ज़रूरत पड़ती है, रजिस्ट्रेशन नंबर की तो ज़रूरत पड़ेगी पड़ेगी। कहीं ऐसी एक ट्रिक बता दूंगा मैं कि जिससे कि आपको ओटीपी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, एक पॉइंट है ये, ये हमारा न्यू रजिस्ट्रेशन है, एक न्यू ट्रिक है, न्यू पोर्टल है। इसके जरिए भी हम अपना सम्मान निधि का पैसा देख सकते हैं आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है ना। तो जैसे कि मेरे पास एक कस्टमर आया था, उनका पैसा काफ़ी दिनों से नहीं आ रहा था, कुछ दिन बाद आया था, दो चार किस्त आई फिर और उसके बाद रुक गई थी, ठीक है ना। तो आज उन्होंने दिखाया कि हमारा पैसा नहीं आया, तो मैंने स्टेटस चेक किया और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा U I D is disable for D B T, मतलब इनका भी पैसा सम, जो सम्मान निधि का है वो इसी की वजह से इनका एक भी पेमेंट नहीं आ रहा है, ठीक है ना। और काफ़ी दिनों से इनका पेमेंट रुका हुआ है, 2021 से रिजेक्टेड बाय दिखा रहा है, ठीक है ना साथियों। तो कहीं इस लिस्ट में आप ना हो, तो इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। तो अगर ये सारा काम आप कर लेते हो, अगर आपके शुरुआत से ही रजिस्ट्रेशन होगा और आपकी एक भी इंस्टॉलमेंट नहीं आई होगा ना, तो दोस्तों अब तक आप बत्तीस सौ बत्तीस हज़ार रुपये हो गए, यानी कि आपके सोलह इंस्टॉलमेंट यानी बत्तीस हज़ार रुपये हो गए आपके, ठीक है ना। तो, तो जल्द से जल्द दोस्तों आप इन स्टेप को फॉलो करें। और अगर आप स्टेटस चेक करना चाहते हैं किस तरीके से स्टेटस चेक करें, तो कमेंट जरूर करना इसके लिए भी, स्टेटस चेक करने के लिए कि आप बिना ओटीपी के स्टेटस किस तरीके से चेक करेंगे, तो मैं इस पर भी एक वीडियो बना के अपने चैनल पर अपलोड कर दूंगा साथियों, ठीक है ना। तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करते रहना, इन स्टेप को जरूर फुल कर, फॉलो करें, तभी आपका पेमेंट आपके खाते तक पहुंचेगा। तो जय हिंद साथियों, वंदे मातरम। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। काफ़ी लोगों ने कमेंट किया था, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है।